Hello, good morning, welcome to Sarit classes. और आज हम स्टार्ट करने वाले हैं लेक्चर नंबर 4 और ये है जियोमॉर्फिक प्रोसेस चैप्टर नंबर 6 का। देखो जियोमॉर्फिक प्रोसेस सब हम समझ चुके हैं और इसके ऑलरेडी 3 वीडियोस हम अपलोड कर चुके हैं। उन 3 वीडियोस का बेसिक लॉजिक क्या था कि एक बेस डेवलप हो पाए, कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स है वो आपको क्लियर होने चाहिए थे। यानी हम कहाँ से कहाँ तक जो पॉइंट्स है कवर कर चुके हैं। हमने introduction, geomorphic process, endogenetic, diamorphism and, uh, किसी स्टूडेंट ने पूछा है कि सर जो अर्थक्वेक है हमने डायमॉर्फिज्म में क्यों यूज़ किया है या फिर क्यों मेंशन किया है, एक बार हम भी चेक कर लेते हैं क्या बाय मिस्टेक हमने अर्थक्वेक को इसके अंदर मेंशन किया है। Earthquake involve relatively minor movement. <clears throat> देखो यहाँ पे अर्थक्वेक की, uh, कौन सी कॉन्सेप्ट को हमने यूज़ किया है, जो माइनर मूवमेंट है जिसको हम बोलते हैं ट्रिमर। इट मीन्स <clears throat> देखो जब uh, हम बात करते हैं किसकी, अर्थक्वेक की, सो अर्थक्वेक के अंदर प्रिसाइजली दो टाइप की वेव होती है, बॉडी वेव और पी वेव। जो इनिशियल टर्मर, ट्रिमर आता है हम उसकी बात करें, क्योंकि देखो हर टाइम जो अर्थक्वेक है वो लार्ज स्केल पे डिस्ट्रक्शन लेके नहीं आता है। समटाइम अर्थक्वेक होता है, अ, 1.0, 2.0 और समटाइम, अ, 3.0। इस तरीके की जो मूवमेंट है या फिर इस ये जो इंटेंसिटी है इतनी ज़्यादा, अ, कॉज नहीं करती है। So that's why it's, uh, used here, earthquake involve local relatively minor movement, ठीक है। क्योंकि देखो जो 1 है, अ, रिएक्टर स्केल पे 1 या 2 या 3 इस लेवल तक के जो अर्थक्वेक है इतनी ज़्यादा, अ, मूवमेंट शो नहीं करते हैं। बट <clears throat> यहाँ पे जो अर्थक्वेक है सिर्फ हम इसी कॉन्सेप्ट को लेके चल रहे हैं कि अर्थक्वेक जो डेवलप हो रहा है यहाँ पे एक लोकल एरिया यानी कि एक माइनर मूवमेंट ही शो कर रहा है। क्लियर? नेक्स्ट चलते हैं और क्वेश्चंस यहाँ पे क्या पूछे गए हैं, एक मिनट। एक क्वेश्चन आया है हीव क्या होता है और सॉलिफिकेशन क्या होता है, ठीक है, उसको भी कवर करते हैं जैसे हम उस पॉइंट के ऊपर पहुंचेंगे। Okay, so it's done. Okay, so volcanism we have covered, exogenetic process and weathering यहाँ तक हो गया था। और आज हमें स्टार्ट करना है एक very new concept that is known as exfoliation, exfoliation dome and tore. ये सबसे इंपॉर्टेंट और इजी टॉपिक है ये। देखो एक्सफोलिएशन जो कॉन्सेप्ट है आपका, it also known as onion peeling, but is the another name of the same concept is onion peeling. Meaning देखो जो, अ, गर्मी के टाइम पे हम सबसे ज्यादा कंज्यूम करते हैं ऑनियन, तो जब हम ऑनियन को लेयर बाय लेयर क्या करते हैं, रिमूव करते हैं, तो हमें क्या मिलती है, एक न्यू लेयर अवेलेबल होती है। सो, इसी तरीके से let us suppose this is a rounded rock and this rounded rock is under the influence of sunlight. और जो sunlight है कहाँ पे सबसे ज्यादा इंपैक्ट डालेगी, obviously on the outer surface. So outer surface के ऊपर यहाँ पे जो टेम्परेचर फॉल हो रहा है उसकी वजह से क्या शो होगा, एक्सपेंशन। लेकिन ये सिर्फ और सिर्फ किसके साथ है, जो आउटर लेयर है। क्लियर? क्योंकि देखो टेम्परेचर कभी भी जो स्टोन का कोर पार्ट है वहां तक नहीं पहुंचेगा, सिर्फ कहां तक रहेगा, सरफेस पे। इसकी वजह से क्या होगा, ये जो आपका स्टोन है, ठीक है, इसके जो ऊपर की जो लेयर है वो क्या होगी, क्रैक होके अलग होके, एक मिनट थोड़ा और बेटर बना दो। सो, इससे क्या होगी, ये लेयर डिटैच होके बाहर आ गई है, ठीक है। अब ये जो लेयर है, now this layer is expose for the high temperature. So अब ये जो लेयर है ये क्या शो करेगी, expansion and contraction due to the change in temperature. So later on what will be the end condition, जो ये एंटायर रॉक है लेयर बाय लेयर क्या होती जाएगी, डिसइंटीग्रेट होती जाएगी। And this type of weathering is known as exfoliation और onion peeling. What is known as onion peeling type of weathering. Is it clear? If it's clear, we can move on the next one, that is exfoliation dome. Okay, so ये जो हमने कॉन्सेप्ट समझा है, this concept is related to which type of rock? This type, uh, rounded rock. So sometime what happens, these rounded rock can be like a mountainous structure. और ये माउंटेनियस स्ट्रक्चर की कैसे हो सकती है? बैथोलिथ। कोई बात नहीं, जिन बच्चों को नहीं पता बैथोलिथ क्या होता है, एक सिंपल से यहाँ पे कॉन्सेप्ट ले लेते हैं कि ये आपका क्या है, इंट्रूसिव पार्ट ऑफ वोल्केनो। उसमें सबसे जो लोअर पार्ट में जो मैग्मा होता है वो क्या होता है, solidify, and gradually this batholith is going to be expose on the surface. So यहाँ पे हम कौन सा एग्जांपल ले रहे हैं, बैथोलिथ। बैथोलिथ को आप बोल सकते हो बेसमेंट रॉक, और इसका साइज काफी बड़ा होता है। सो, यहाँ पे हमने एक्सफोलिएशन में क्या देखा है, लेयर बाय लेयर यहाँ पे डिसइंटीग्रेशन होगा। Same thing is going to be happen, but this is very large in size. So gradually क्या होगा, ये जो पोर्शन है it will show expansion and contraction, this will show expansion and contraction, expansion and contraction, this one. So यहाँ पे जो रिमूवल हो रहा है या फिर जो डिसइंटीग्रेशन हो रहा है कैसे हो रहा है, layer by layer by layer disintegration हो रही है। एंड ये सेम एज इट इज किसका है आपके एग्जाम्पल जो हमने एक्सफोलिएशन किया है उसके ही जैसा यहाँ पे प्रोसेस हो रहा है। अब यहाँ पे ना एक छोटा सा कॉन्सेप्ट है टॉर। हालांकि जो टॉर है काफी लेंथी कॉन्सेप्ट है, ट्राई करते हैं इसको विद इन टू मिनट में कंक्लूड करने का। देखो प्रिसाइजली क्या है, ये आपकी let us suppose layer one, this is layer two, this is layer three. अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि हमने ये लेयर वन, लेयर टू, लेयर थ्री ये बनाया क्यों है, क्योंकि देखो अभी हमने एक कॉन्सेप्ट लिया है बैथोलिथ का। लेट अस सपोज ये कौन सी रॉक है, बैथोलिथ टाइप ऑफ रॉक है। अब ये जितनी भी अपर रॉक्स हैं या जो अपर लेयर ऑफ, uh, सॉइल है, ये किसके ऊपर प्रेशर एग्जर्ट कर रही है, all these layers are exerting pressure on the batholith. किसके ऊपर प्रेशर एग्जर्ट हो रहा है, बैथोलिथ के ऊपर प्रेशर एग्जर्ट हो रहा है। एंड इसकी वजह से यहाँ पे क्या डेवलप होना स्टार्ट हो जाएंगे, क्रैक। क्या डेवलप होना स्टार्ट हो गए, crack. Let us suppose these cracks are developed in the batholith. अब एक और चीज, जब हम किसकी बात करते हैं, ग्राउंड की, ग्राउंड में एक और, uh, मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग होती है that is known as ground water. Let us suppose ये जो मैंने पार्ट अभी शेडेड किया है ये क्या है आपका ग्राउंड वाटर, ठीक है, this is your ground water. एक minute, okay everything is okay. So this is ground water.
Now what is going to be happen? Gradually this groundwater will perform chemical weathering and physical weathering. Now question can be asked, chemical weathering तो सर समझ में आता है, what about the physical weathering? Physical weathering में देखो होता क्या है, यहाँ पे हाइड्रोलिक एक्शन यहाँ पे परफॉर्म होगा, ठीक है। नेक्स्ट अगर जैसे जैसे अपर पार्ट पे एक्सपोज होता जाएगा तो वाटर को यहाँ पे अगर नाइट में टेम्परेचर क्या मिल रहा है, कम, so it is going to be freeze and again during the day time it will convert it to the liquid one, means thaw action यहाँ पे स्टार्ट होगा। लेकिन यहाँ पे प्रोमिनेंटली कौन सा होता है, केमिकल रिएक्शन यहाँ पे प्रोमिनेंट होगा। सो ग्रेजुअली क्या होगा, ये part upward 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 expose होना स्टार्ट होगा। Means this final structure, let us suppose this is the explanation part and the end result will be, एक minute, it's a blue, let me just take the different color. So this is the rock one <clears throat> and this is the another and one more part, this is another rock, this is another rock, and this is, let us suppose, another rock, and this type of structure is exposed nearby surface, ठीक है। ये नीचे क्या है, बाकी का बॉटम टोपोग्राफी है, ठीक है, बॉटम सरफेस है ये, and this is the expose part. ये जो एक्सपोज पार्ट है इसके अंदर क्या है, lot of cracks are there. Now question can be asked, what happens, why these kind of cracks are developed? Because of the chemical weathering, जो कि कहाँ हुआ है, बीनीथ द सरफेस। और ये किसके अंदर हुआ है, बैथोलिथ टाइप ऑफ रॉक। और what is batholith? It's a intrusive rock, ठीक है। इंट्रूसिव रॉक मतलब जब वॉल्केनिक लाइक स्ट्रक्चर हम करते हैं उसके अंदर दो आते हैं, एक्सट्रूसिव और इंट्रूसिव। डिटेल में आने वाले अपकमिंग लेक्चर्स के अंदर देखेंगे। सो ये जो स्ट्रक्चर डेवलप हुई है इसके अंदर क्या है, क्रैक्स डेवलप हुए हैं, clear. So these kind of structures are known as tors. इनको हम क्या बोलते हैं, टॉर्स बोलते हैं। सो यहाँ पे जो हमने एक्सफोलिएशन, एक्सफोलिएशन डॉम और टॉर, ये जो आपने तीन इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट पढ़े हैं, इज इट क्लियर और नॉट? एक बार मैं दोबारा से एक्सप्लेन कर देता हूँ, कई बच्चों को ये फर्स्ट टाइम अगर आप देख रहे हो तो सिर के ऊपर से भी जा सकता है। देखो हमने सबसे पहले क्या देखा है, मैं अभी ब्लैक कलर जो मार्कर है उसका यूज करके आपको चीज़ों को क्लियर करता हूँ। सबसे पहले हम देखा layer one, then layer two, then layer three, one two three. इन सभी लेयर का वजन कहाँ जा रहा है, नीचे। नीचे मतलब ये लेट सपोज क्या है, बैथोलिथ। बैथोलिथ के ऊपर क्या आ गया, प्रेशर। अब जैसे ही बैथोलिथ के ऊपर प्रेशर आएगा, जैसे यहाँ पे अगर आपको विजिबल है क्रैक डेवलप है, इसी तरीके से जो यहाँ पे ब्लैक कलर से मैंने डेवलप किया, ये क्या डेवलप होना स्टार्ट हो गया, क्रैक। अब इन क्रैक के अंदर जो यहाँ पे ग्राउंड वाटर ऑलरेडी अवेलेबल है, वो कौन सी एक्शन शो करेगा, केमिकल रिएक्शन परफॉर्म करना स्टार्ट करेगा, जिससे कि जो रॉक है छोटे छोटे पार्टिकल्स के अंदर डिसइंटीग्रेट होगी। एंड ग्रेजुअली लेट सपोज यहाँ से अगर रिवर फ्लो हो रही है, रिवर क्या करेगी, layer one, layer two, layer three को अपने साथ इरोड करके ले जाएगी। लेट सपोज <coughs> One minute, let us suppose these all layers are eroded. So ultimately आपको कौन से टाइप की यहाँ पे स्ट्रक्चर एक्सपोज होती हुई दिखेगी, जो बैथोलिथ है उसके अंदर बहुत सारे क्रैक्स डेवलप हो गए and because of the chemical weathering किसी किसी स्पेस के ऊपर, जैसे यहाँ पे आपको विजिबल है, क्रैक्स बहुत ज़्यादा डीप में डेवलप हो चुके हैं, राइट। सो ये जो अभी आपकी इंडिपेंडेंट स्ट्रक्चर है, क्योंकि इसके यहाँ पे forward and backward there is no any further structure, और these type of structures are known as tor, tor बोलते हैं इसको। And uh, sometime the definition can be of the tor that these are independent structure in isolated area, ठीक है। अब इंडिपेंडेंट स्ट्रक्चर क्यों है, बैथोलिथ, बैथोलिथ वगैरह ये सारा हम और डिटेल में कवर करेंगे during the concept coverage of which concept coverage, good, during the concept coverage of, एक मिनट रुक जाओ ये, ओके, जब हम कॉन्सेप्ट स्टार्ट करेंगे चैप्टर नंबर फोर, जिसके अंदर आपके continental drift theory, plate tectonics, sea floor spreading and convectional current, plus इसके अंदर फिर लास्ट, सबसे लास्ट में आता है आपका वॉल्केनिक से रिलेटेड। ओके, सो ये थी आपकी सबसे डिटेल एक्सप्लेनेशन किस चीज़ के regarding, exfoliation, exfoliation dome and tor. And इस टाइप की एक्सप्लेनेशन मैंने uh, काफ़ी देखा है कि इतनी डिटेल में किसी ने नहीं प्रोवाइड किया हुआ, क्योंकि देखो बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए कुछ कुछ पॉइंट में आपको डिटेल में पढ़ना ही पड़ता है और ये उनमें से एक है। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट आता है आपका सिग्निफिकेंस ऑफ वेदरिंग, इसमें डिटेल में नहीं जाएंगे, मीन्स काफ़ी सिंपल है। The very first is regolith. What do mean by regolith? Let us suppose ये क्या है आपका स्टोन, और ये जो स्टोन है किसके अंदर कन्वर्ट हो गया, छोटे छोटे फर्दर फाइन पार्टिकल्स के अंदर कन्वर्ट हो गया। एंड समटाइम व्हाट हैपन्स, जो ये आपका मेजर स्टोन है उसी का ही एक बिगेस्ट चंक रह जाता है regolith. Next is soil formation. Obvious बात है ये जो स्टोन आगे जाके किसमें कन्वर्ट है, finer particle, and these finer particle are going to be converted into the finer soil, ठीक है, सॉइल फॉर्मेशन में। नेक्स्ट जो ये वेदर्ड मटेरियल, अगर यहाँ से कोई रिवर आ रही है तो रिवर इसको इजीली क्या कर सकते हैं, कैरी करके लेके जा सकते हैं। अगर मैं इस पत्थर की बात करूँ या जो बिगर बिगर पार्ट है, ब्राउडर है, इसको रिवर बहुत रेयरली कैरी करके लेके जाए, क्योंकि इसके लिए किसकी रिक्वायरमेंट है, very high kinetic kinetic energy, जो सिर्फ और सिर्फ किसमें होता है, यूथफुल स्टेज के अंदर। क्लियर। नेक्स्ट है मास मूवमेंट, इसको हम देखेंगे मास मूवमेंट क्या होता है। सिंपल, ये क्या है आपकी रॉक है, यानी जो माउंटेन यहाँ पे मैंने ड्रॉ किया है, इसके ऊपर से कोई भी मटेरियल कहाँ मूव करना स्टार्ट करे, डाउनवर्ड, इसी को हम क्या बोलते हैं, mass movement. Next is weathering aids, ठीक है, वेदरिंग किसके अंदर एड करती है, वही जो हमने यहाँ पे अभी कवर किया है, जो आपके kinet, not the kinetic kinetic energy, जो वेदरिंग है वो एड करता है आपको Weathering aids in mass movement, erosion, reduction of relief and change in landform. एक बार ये वाला वर्ड देख लेते हैं, रिडक्शन ऑफ रिलीफ, इसका मतलब क्या है? Let us suppose this is the mountain 1 and this is the mountain 2. So this is the total relief. Let us suppose कितनी है ये, 100 फीट, 100,000 फीट ले लेते हैं, ठीक है, कितनी है, 1000 feet. Now because of the weathering ये जो पार्टिकल्स है स्मॉलर पीसेस के अंदर डिसइंटीग्रेट होके कहाँ पे आके डिपॉजिट हो रहे हैं, इस पर्टिकुलर एरिया में जिसको मैंने, अ, नंबर दिया है 1। So gradually this mountain is going to be reduce in height, ठीक है, ये माउंटेन क्या हो गया, हाइट के अंदर रिड्यूस हो गया, same is going to be here. So ultimately यहाँ पे जो 100 फीट का रिलीफ था वो कितना हो गया, ओनली सॉरी 1000 फीट का था वो कितना रह गया, ओनली 100 फीट का relief. So this is known as reduction in relief. Next is change in landform. Change in landform का मतलब ये है जो पहले कैसा था आपका tallest mountain like structure and that can be your monadnock और it can become your inselberg. Clear? Okay, काफी इंटरेस्टिंग था ये वाला तो। उसके बाद आता है एनरिचमेंट एंड कंसंट्रेशन। एक बार इसको थोड़ा सा हम क्लियर करते हैं कैनवास को। सो, यहाँ पे जब हम बात करते हैं किसकी, सेडिमेंट्स की या एनरिचमेंट की, सो, जहाँ पे भी वेदरिंग लाइक स्ट्रक्चर हो रही है यानी वेदरिंग की प्रोसेस होती है, वो किस चीज़ के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है, जो मिनरल्स होते हैं। किस लिए, जितने भी आपके पेरेंट रॉक होती है, यानी जो पेरेंट रॉक है वही डिसाइड करती है कि जो नेक्स्ट सॉइल या फिर जो सेडिमेंट्स आपको अवेलेबल हो रहे हैं रिवर बेसिन के अंदर या फिर जो सॉइल आपको एडजेसेंट एरिया के अंदर है उसके अंदर कौन से मिनरल मिलने वाले हैं, वो टोटली डिपेंड करता है किसके ऊपर, पेरेंट रॉक। और पेरेंट रॉक के अंदर आपको आयरन के ओर्स, मैग्नीज, एल्यूमिनियम और कॉपर, ये सारी चीजें मिल सकती हैं। और ये जो मटेरियल्स है यानी जो मिनरल्स हैं, either because of the chemical weathering या फिर physical weathering क्या होते हैं, लीचिंग बाय ग्राउंड। इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं, इसका मतलब क्या है। देखो लेट अस सपोज ये क्या है आपकी सरफेस है, ठीक है, ये क्रॉस सेक्शनल व्यू है एंड ये हो गया लेयर 1, लेयर 2। अभी मैं नाम नहीं दे रहा हूँ कि ई वन है क्या है ये, ठीक है, अभी फिलहाल हम बेसिक लेके चलते हैं। दिस इज लेयर 1, 2, 3 और 4। अब लेट अस सपोज यहाँ पे क्या अवेलेबल है, यहाँ पे बिकॉज ऑफ द रेनफॉल यहाँ पे वाटर अवेलेबल है, ठीक है, एंड ये वाटर कहाँ मूव होगा, डाउनवर्ड, ठीक है, ये वाटर कहाँ मूव करना स्टार्ट कर रहा है, डाउनवर्ड। जब भी वाटर डाउनवर्ड मूव होता है उसको बोलते हैं परकोलेशन। लेकिन इसके साथ एक और कॉन्सेप्ट ऐड होता है, उस कॉन्सेप्ट को हम क्या बोलते हैं, दो टाइप के मिनरल होते हैं, एक होता है आपका वाटर सोल्यूबल और एक होता है, अ, एक होता है वाटर सॉल्यूबल और एक होता है फैट सॉल्यूबल। यहाँ पे हम किसकी बात कर रहे हैं? ओनली वाटर सॉल्यूबल की, यानी जो मिनरल किसके साथ, वाटर के साथ सॉल्यूबल होंगे, यानी वाटर के साथ मिक्स होके वो कहाँ मूव करना स्टार्ट कर देंगे? डाउनवर्ड। तो इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं? लीचिंग बोलते हैं। क्या बोलते हैं हम? लीचिंग बोलते हैं। और इस प्रोसेस में क्या होता है, जो मिनरल वाटर के साथ सॉल्यूबल है नीचे चला गया, और जो नहीं होता है सॉल्यूबल वो कहाँ रह जाएगा? On the upper surface. इसी में से एक सबसे बेस्ट एग्जांपल है एल्यूमिनियम का। इसलिए जब भी आप कहाँ पे देखते हो, जो परमाफ्रॉस्ट वाली एरियाज है वहां पे किस टाइप की सॉइल मिलती है? ग्रे सॉइल। उस ग्रे सॉइल के पीछे का रीजन क्या है? क्योंकि जो एल्यूमिनियम है वो वाटर के अंदर सॉल्यूबल नहीं होती है, तो ग्रेजुअली किसका कंटेंट या फिर कंसंट्रेशन इंक्रीज होगा टॉप लेयर में एल्यूमिनियम का। क्लियर? नेक्स्ट <clears throat> बाकी एक बार देख लेना इसमें क्या लिखा हुआ है, एक बार मैं भी देख लेता हूँ, कोई ऐसा वर्ड मिस ना हो जाए, फिर बच्चे सवाल पूछेंगे सर ये एक्सप्लेन नहीं किया। Next is by concentration of remaining water malleable and increase. ठीक है, इसमें एज सच इतना कुछ इंपॉर्टेंट है नहीं। सो <clears throat> so, हमने कितनी सारी चीज़ें कवर कर ली है, हमने सिग्निफिकेंस देख लिया है, स्पेशल टाइप देख लिया है, और इसको एक बार हम क्लीन कर देते हैं ताकि हमारे लिए नेक्स्ट टॉपिक के लिए ईजिली स्पेस अवेलेबल रहे। सो सिग्निफिकेंस हो गया। नेक्स्ट सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका मास मूवमेंट। देखो जब भी हम मास मूवमेंट की बात करते हैं इसमें तीन इंपॉर्टेंट सबसे टाइप है आपकी। सबसे पहले टाइप है soil creep, mud flow and landslide. देखो मैं इन सारी चीजों को एक ही प्लेस पे समझा देता हूँ डायग्राम में, फिर मैं आपको स्टेप बाय स्टेप ये सारे फ्लो जो फ्लो डायग्राम है वो दिखा देता हूँ। देखो आपने मोस्ट प्रोबेबली ये सुना होगा कि जो हिली एरियाज है, एक हम छोटा सा यहाँ पे let suppose diagram draw कर लेते हैं, ठीक है। Let suppose ये माउंटेनियस एरिया है, ठीक है, और इस माउंटेनियस एरिया पे हमने क्या इंस्टॉल किए हुए हैं, let suppose electric pole हमने यहाँ पे इंस्टॉल किए हुए हैं। डन। यहाँ पे हमने इलेक्ट्रिक पोल यहाँ तक डेवलप कर लेते हैं, ठीक है। एंड ये हमने क्या डेवलप की हुई है, एक वॉल डेवलप की है, और ये वॉल किसकी है, घर के बैकयार्ड की हो सकती है। सो, अब यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट आता है, इस कॉन्सेप्ट को क्या बोलते हैं, ग्रेविटी। क्या बोलते हैं इस कॉन्सेप्ट को, ग्रेविटी। मतलब मतलब ये है कि ये जो टॉप पार्ट है इसके ऊपर क्या अवेलेबल है, सॉइल अवेलेबल है, ठीक है। और देखो सॉइल है तो सॉइल के पास क्या अवेलेबल होगा, मॉइस्चर भी रहेगा, और जो मॉइस्चर है उसकी टेंडेंसी क्या है, वो हमेशा हाई से लो की तरफ मूव करता है, यानी जहां पे उसको ग्रेडियंट विजिबल होता है वहीं पे मूव करेगा। तो ये कौन सा पार्ट हो गया हाई, और ये कौन सा पार्ट हो गया लो। It means जो मॉइस्चर अवेलेबल है वो ग्रेजुअली कहाँ मूव करना स्टार्ट करेगा, डाउनवर्ड, ठीक है। कहाँ मूव कर रहा है वो, डाउनवर्ड। अब यहाँ पे जो मूवमेंट है because of the moisture, सब चीजें डिफाइन करेगा कि जो मूवमेंट है जो सॉइल की वो कम होगी, मॉडरेट होगी या वेरी हाई होगी। क्लियर। सो अगर मैं बात कर रहा हूं सबसे पहले किसकी, सॉइल क्रीप की। जो वर्ड क्रीप है उसका मतलब है लिटरली मीनिंग है इसका रेंगना, ठीक है। जो रेंगना जो वर्ड है, यानी जैसे।
जिन स्नेक का एग्जांपल ले लेते हैं, स्नेक क्या करता है, क्रॉल करके चलता है। वैसे तो वो जो क्रीपिंग वर्ड होता है आप स्नेल के लिए ले सकते हो, वो काफी स्लो वॉक करती है, ठीक है। <clears throat> सो अब ये जो वर्ड क्रीपिंग है इसके अकॉर्डिंग क्या होगा, इसके अकॉर्डिंग ये है कि जो भी आपके ये सैंड पार्टिकल्स है वो कहाँ मूव करेंगे, टुवर्ड दी डाउनवर्ड स्लोप। और हमें पता कैसे चलता है, पता ऐसे चलता है कि जितने भी ये वेदर्ड या जो मूवमेंट ऑफ मटेरियल है, ये जो बैक होती है वॉल की, इसके यहाँ पे हमें एक्यूमुलेट होते हुए दिखते हैं। नेक्स्ट हमको किस तरीके से पता चलता है, this was the original position, और ये आफ्टर सर्टेन पीरियड ये किसके अंदर कन्वर्ट हो जाते हैं, जो पहले स्ट्रेट थे आपके वो किसमें कन्वर्ट हो गए, थोड़े से इंक्लाइन के अंदर। तो जब हम यहाँ पे इलेक्ट्रिक पोल्स की जो शेप है या फिर जो अलाइनमेंट होती है उसको देखते हैं, एंड दूसरा जो यहाँ पे वॉल है इसके यहाँ पे तरफ हम देखते हैं, तो हमें क्या पता चलता है कि there is a actually movement of soil from high to low. लेकिन इसके साथ प्रॉब्लम क्या है, हम इसको क्या बोलते हैं, आई विटनेस के तौर पे हम देख नहीं सकते, यानी कि हम इसका जो मूवमेंट इतना स्लो है कि आप एक्चुअली वहां पे खड़े होके उसको नहीं देख सकते और ना ही आप आइडेंटिफाई कर सकते कि there is a movement of soil. Clear. <clears throat> Next यहाँ पे कौन सा कॉन्सेप्ट है आपका, नेक्स्ट है आपका, अच्छा यहाँ पे हमने मूवमेंट कौन सी बात की है, स्लो, मीडियम और फास्ट। ये सबसे पहले टाइप है आपके जिसके अंदर मूवमेंट है very slow. So next movement आती है कौन सी, मीडियम टाइप की, वो भी देख लेते हैं। Let us सपोज ये जो मीडियम टाइप की मूवमेंट है ये हो गया आपके माउंटेनियस स्ट्रक्चर, <clears throat> और यहाँ पे जो ब्लैक कलर है वो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, टॉप लेयर ऑफ सॉइल, ठीक है, ये इसकी थिकनेस है। अब यहाँ पे होगा क्या, बिकॉज ऑफ द रेनफॉल, ये जो रेनफॉल है कहाँ पे हो रही है, स्लोप ऑफ द माउंटेन, और ये जो वाटर है, यानी अब मैं यहाँ पे जो मॉइस्चर है उसको किससे रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, पिंक कलर से। ये जो मॉइस्चर है किसके अंदर आ गया है, जो टॉप लेयर है, जो सॉइल अवेलेबल है टॉप लेयर पे, उसके अंदर ये मॉइस्चर एब्जॉर्ब हो गया। अब यहाँ पे एक चीज गौर करना, क्या अवेलेबल है, वाटर, ठीक है, और क्या चीज अवेलेबल है, सॉइल। ये दोनों मिलके किसको बनाते हैं, मड को। किसको बनाया इन्होंने, मड को। तो अब एक बात बताओ, जो कीचड़ है, फॉर एग्जाम्पल <clears throat> एक तो आपके पास सॉइल है स्लोप के ऊपर, दूसरा उस सॉइल के अंदर आ, क्या अवेलेबल हो गया, मॉइस्चर। अगर मॉइस्चर और सॉइल दोनों मिल जाए मड, क्या वो इजीली डाउनवर्ड फ्लो करना स्टार्ट करेंगे? आंसर इज यस। वो कहाँ फ्लो करना स्टार्ट करेंगे, डाउनवर्ड मूव करेंगे, and that movement will lead to the, you can say, uh, gradually the speed is going to be rise, and this particular movement is known as mud flow. क्या बोलते हैं इस मूवमेंट को, mudflow. सो इसके अंदर स्पीड क्रीप से ज्यादा है, लैंडस्लाइड से कम है। Is it clear? Okay, next जो यहाँ पे सबसे uh, मोस्ट फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन है यूपीएससी जो पूछता रहता है वो है लैंडस्लाइड से रिलेटेड। और 2020 के मेंस के अंदर, इवन कि 21 के मेंस के अंदर भी लैंडस्लाइड से रिलेटेड क्वेश्चन आया है। वो क्वेश्चन प्रिसाइजली क्या था कि वेस्टर्न घाट के अंदर लैंडस्लाइड कम मिलते हैं as compare to Himalayan. Why, अभी देखते हैं। ये हो गया आपका let us suppose mountainous part of Himalaya. अब इसके अंदर ना एक छोटा सा लॉजिक यहाँ पे आएगा। वो छोटा सा लॉजिक क्या है, let us suppose this black colour is the top layer, ठीक है, ये ब्लैक कलर क्या होगी, टॉप लेयर। अब समटाइम व्हाट हैपन्स, रेनफॉल कभी कभी इतना ज़्यादा हो जाता है कि ये हो गई आपकी, अ, माउंटेनियस स्ट्रक्चर और ये हो गई आपकी सॉइल, उसके बीच के अंदर क्या आ जाता है, अ, जो मॉइस्चर इतना ज़्यादा होता है कि इसके अंदर वाटर कैसा, अ, एजेंट या फिर किस तरीके से बिहेव करना स्टार्ट करता है, as a lubricating agent. Lubricating का मतलब क्या होता है, <clears throat> जैसे अभी देखो मेरे हाथ में क्या है, कुछ भी नहीं है, तो मैं अभी अगर यहाँ पे क्या करता हूँ, फ्रिक्शन क्रिएट करता हूँ, तो बहुत यहाँ पे, अ, फील होना स्टार्ट हो जाएगा मेरे को आफ्टर 1 मिनट 2 मिनट की हीट प्रोड्यूस हो रही है। ऑन द अदर हैंड अगर मैंने अपने हाथ पे क्या लगाई है, क्रीम लगाई है, तो उससे क्या है, यहाँ पे जो फ्रिक्शन है कम होगी। तो इट मीन्स जो लुब्रिकेटिंग एजेंट है उसका काम क्या है, फ्रिक्शन को कम करना। And due to the reduction in friction, ये जो आपका एंटायर पार्ट है, यानी ये जो आपका टॉप पार्ट है, ये कहाँ मूव करना स्टार्ट करेगा, downward, because of the gravity. एक चीज याद रखना, in entire mass movement there is no agent is involve. ये सारी जो मूवमेंट हो रही है नीचे डाउनवर्ड किस वजह से हो रही है, because of the gravity. And यहाँ पे क्या अवेलेबल है, मास अवेलेबल है। सो, ये जो एंटायर मूवमेंट है कैसी होगी, यानी कि पूरी की पूरी लैंड ही डाउनवर्ड मूव करना स्टार्ट कर रही है। देखो दो, अ, वर्ड होते हैं, एक होता है फॉल और एक होता है स्लाइड, ठीक है। क्या वर्ड होता है, एक तो होता है फॉल और एक होता है स्लाइड। जैसे ये क्या है, ये एक वॉल है, अ, मींस माउंटेन के स्लोप है, और ये हो गया एक सेडिमेंट, ठीक है। अभी अगर मैं इसको क्या करता हूँ, छोड़ता हूँ, तो ये कहाँ आ गया, नीचे। इसको मैं बोलता हूँ फॉल। दूसरा ये है माउस, ठीक है, इसको मैंने बोला स्लाइड। दोनों में फर्क समझ में आ गया। फॉल का मतलब ये डायरेक्टली यहाँ से डाउनवर्ड मूव कर रहा है, और ये क्या हो गया, एक थोड़ा सा जेंटल स्लोप है as compare to the earlier, तो ये क्या है, धीरे धीरे डाउनवर्ड नीचे मूव कर रहा है, यानी कि स्लाइड करते हुए आ रहा है। सो, यहाँ पे जो हम कॉन्सेप्ट समझ रहे हैं उस कॉन्सेप्ट का क्या नाम है, लैंड। लैंड हो गया आपका द सॉलिड सरफेस, जो ब्लैक कलर से यहाँ पे हमने ड्रॉ किया हुआ है। उसके बाद वर्ड आता है स्लाइड। स्लाइड मीन्स ये जो पूरी लैंड है पहले किसके साथ थी, स्लोप के साथ, इस तरीके से अडेसिव मैनर है, और ये अब धीरे धीरे क्या हो रही है, स्लाइड करके नीचे आ रही है, ठीक है। इसको बोलते हैं लैंडस्लाइड। सवाल है क्यों आ रही है, because of the water. Why water? Because water is acting as a lubricating agent, यानी ये फ्रिक्शन लेस सरफेस क्रिएट कर रहा है, बिकॉज ऑफ दैट यहाँ पे लैंडस्लाइड होना स्टार्ट होती है। क्लियर? ओके, सो यहाँ पे हमने क्या, अ, किया है, जो आपके तीनों टाइप की जो यहाँ पे मूवमेंट होती है, जिसको हमने देखा है soil creep, mudflow and, and landslide. In case अगर कोई भी समझ में नहीं है, यहाँ पे पॉज करो, रिवाइंड करो, दोबारा देखो, ठीक है। <clears throat> सो तीनों टाइप की जो यहाँ पे मूवमेंट है के लिए समझ में आ गई, soil creep, mudflow and landslide. Next आता है, यानी ये जितनी भी टाइप की मूवमेंट है इसको कौन हेल्प करता है? ग्रेविटी। क्या इसके अंदर कोई भी एजेंट इन्वॉल्व है? आंसर इज नो, कोई भी आपका एजेंट इसके अंदर इन्वॉल्व नहीं है। अच्छा, अब आपके दिमाग में एक क्वेश्चन आएगा, सर अभी आपने बोला है कि कोई भी एजेंट इन्वॉल्व नहीं है, तो यहाँ पे रनिंग वाटर को भी आपने निकाल दिया है इसमें से। देखो रनिंग वाटर पता है मैं किसकी बात कर रहा हूँ? यहाँ पे मैं रिवर की बात कर रहा हूँ, ठीक है। और जब भी रेनफॉल होती है, अगर उस टाइम, उस समय कोई भी सरफेस वाटर को एब्जॉर्ब करती है तो वो रनिंग वाटर के केस में नहीं आएगा। रनिंग वाटर जब भी, भी यहाँ पे लिखा होता है आपके ncert में 99% केसेस में वो किसको रेफर करते हैं? रिवर को रेफर करते हैं। क्लियर? ओके, नेक्स्ट, नेक्स्ट पॉइंट है आपका, कौन से कौन सी चीजें हैं जो फेवर करती हैं किसके अंदर? मास मूवमेंट के अंदर। ये मुझे लगा था कि इरेज करने की रिक्वायरमेंट नहीं पड़ेगी। Let me just clear this entire thing. Okay, अच्छा ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट पता है क्यों हो जाता है? क्योंकि जहाँ तक मैंने देखा है कि बच्चे वर्ड बाय वर्ड पढ़ते हैं तो उनको जैसे टॉरेंशियल रेन है ये समझ में नहीं आता है, तो थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर ये कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं हो रहा। देखो सबसे पहले <clears throat> यहाँ पे हमने क्या देखा है, वेदर्ड मटेरियल टूट के नीचे आता है, ठीक है। तो वेदर्ड मटेरियल के लिए रॉक कैसी होनी चाहिए? कंसोलिडेट मतलब एक साथ जुड़ी हुई, ठीक है। अगर एक साथ जो रॉक है जुड़ी हुई है वो कभी भी नीचे नहीं आएगी। तो किस तरीके की रॉक चाहिए? Unconsolidated, thinly bedded rock. Faults, fault basically क्या होता है इसमें, because of the tensional force और because of the compressional force जब भी लगता है तो क्या क्रिएट होते हैं? फॉल्ट्स, ठीक है। नेक्स्ट है steeply dipping beds. Next is vertical cliff. Vertical cliff का मतलब हो गया wall like structure, this is vertical cliff. Then steep slope, steep slope means this is a steep slope, ठीक है। Next is abundant precipitation means यहाँ पे माउंट, माउंटेन पे क्या हो रही है? Consistent rainfall. Next is torrential, यहाँ पे टोरेंशियल रेनफॉल का मतलब है, हिंदी में इसको बोलते हैं मूसलाधार बारिश, मीन्स, uh, जो यहाँ पे हैवी रेनफॉल है उससे रेफरेंस यहाँ पे लिया गया। Next is scarcity of vegetation. देखो यहाँ पे काफी इंटरेस्टिंग वर्ड ncert ने दिए हुए हैं, स्केरसिटी ऑफ, इसको एक बार हम थोड़े से बिगर स्केल के ऊपर डेवलप करते हैं, इजीली समझ में आ जाएगा। चलो इसी का ही एग्जांपल ले लेते हैं। ग्रीन कलर कहाँ गया भाई, वेयर इज ग्रीन कलर?
देखो लेट us suppose माउंटेन के इस साइड पे क्या है, काफी बड़े-बड़े पेड़ हैं, ठीक है। On this side there are very huge trees. अगर काफी ह्यूज ट्री हैं इट मीन्स इनकी जो रूट सिस्टम है वो भी वेल डेवलप होगी। This is the root system and it's a very well developed root system. And एक और चीज़ हमने क्या देखा है कि जो प्लांट्स है वो वेदरिंग में हेल्प भी करते हैं और इरोजन को प्रिवेंट भी करते हैं। पॉइंट आया समझ में? वेदरिंग में हेल्प भी करते हैं और इरोजन को प्रिवेंट भी करते हैं। कैसे? यहाँ पे जो रूट्स डेवलप हो रही है, क्या डेवलप कर रही है? क्रैक्स, और इन्हीं क्रैक्स के अंदर क्या यहाँ पे पेनिट्रेट करने वाला है? वाटर, ठीक है। ये पॉइंट हमें समझ में आ गया। अब यहाँ पे लिखा हुआ है कि अगर प्लांट्स नहीं है या वेजिटेशन नहीं है तो उसके पास या फिर उस पर्टिकुलर सरफेस पे हमें क्या प्रोमिनेंटली देखने को मिलती है? लैंडस्लाइड, mudflow, ये सारी चीजें। क्यों? क्योंकि देखो जो रूट है वो पार्टिकल्स को बाइंड करने का काम करती है। अगर रूट्स ही नहीं है तो पार्टिकल बाइंड नहीं होंगे, उनको जरा सा भी क्या होता है, शेकिंग होता है, कुछ भी अगर फील होता है तो वो कहाँ मूव करना स्टार्ट करेंगे, डाउनवर्ड फ्लो करना स्टार्ट करते हैं। तो ये लॉजिक है जो अभी हमने रिसेंट यहाँ पे एक वर्ड कंप्लीट किया है जिसके अंदर लिखा है स्केर्सिटी ऑफ वेजिटेशन। नेक्स्ट आता है <clears throat> several activities cause preside mass movement. कैसे? देखो ये, अ, मैं आपको रेकमेंड करूंगा, यहाँ पे मैं स्टॉप कर रहा हूँ, इसके अंदर कुछ भी ऐसा समझाने वाला नहीं है, मैं स्टेप बाय स्टेप एक एक वर्ड आपको लाइन बाय लाइन समझाता हूँ इसका मतलब क्या है। देखो सबसे फर्स्ट पॉइंट है removal of support from below to materials. समझते हैं इसको। देखो ये है आपका माउंटेन और यहाँ से क्या मूव हो रही है आपकी, क्या फ्लो हो रही है, रिवर। सो रिवर बेसिकली क्या करती है, एक स्पेसिफिक अपना पाथ डेवलप करती है, but because of the illegal mining, let us suppose यहाँ पे इलीगल माइनिंग की वजह से क्या हुआ है, यहाँ से ये पूरा जो पार्ट है हमने इरोड कर दिया है। Because of the erosion of this part, so अब ग्रेजुअली क्या होगा, ये पार्ट यहाँ से इरोड हो गया तो फाइनली कुछ इस तरीके की स्ट्रक्चर डेवलप होगी, ठीक है, कुछ ऐसी स्ट्रक्चर डेवलप हुई है, ठीक है। Earlier this was the entire mountain. अब एक बात बताओ, इस पोर्शन पे मैं इसका थोड़ा साइज इंक्रीज कर देता हूँ, क्या इस पोर्शन पे अभी कोई सपोर्ट अवेलेबल है? आंसर इज नो। अगर कोई सपोर्ट अवेलेबल है तो ये पूरा का पार्ट कहाँ जाएगा, डाउनवर्ड मूव करेगा। यही सबसे पहला पॉइंट लिखा हुआ है। उसके बाद increase in gradient and height of the slope. जैसे जैसे लेट सपोज यह प्लेट वन, यह प्लेट टू, दोनों में क्या हो रहा है, कोलिजन। जैसे जैसे कोलिजन इंक्रीज हो रहा है तो यहाँ पे क्या डेवलप होते जा रही है, स्लोप डेवलप होता जा रहा है और यहाँ पे हाइट इंक्रीज हो रही है, ठीक है। अगर हाइट इंक्रीज हो रही है यहाँ पे लेट सपोज कोई भी सेडिमेंट है वो और इजीली कहाँ मूव कर सकते हैं, डाउनवर्ड। तो ये हो गया आपका सेकंड पॉइंट। थर्ड है overloading through addition of material naturally और बाय आर्टिफिशियल फिलिंग। कहने का मतलब इस पर्टिकुलर एरिया पे आपने क्या किया है, बहुत ज़्यादा घर बना लिया है, ठीक है, उसकी वजह से यहाँ पे क्या हो गया, लोड इंक्रीज हो गया है, ठीक है। जैसे ही लोड इंक्रीज होगा तो धीरे धीरे क्या होगा, ये जो माउंटेनियस स्लोप है वीक होगा और ये डाउनवर्ड फ्लो करना स्टार्ट कर देगा। नेक्स्ट क्या है, हैवी रेनफॉल, यही हमने लास्ट में देखा था कि जब भी रेनफॉल होती है, ठीक है, ये आपका माउंटेनियस स्ट्रक्चर है, रेनफॉल की वजह से ये जो पूरा पार्ट है क्या करेगा, एब्जॉर्ब करेगा पहले जितनी भी रेनफॉल है उस मॉइस्चर को, और फिर वाटर कैसा एक्ट करना पड़, कहना कैसा स्टार्ट करेगा, लुब्रिकेटिंग एजेंट के लाइक। एंड इसके बाद और कौन सा पॉइंट रह गया आपका, रिमूवल ऑफ मटेरियल और लोड फ्रॉम, क्या लिखा है, from over the original slope surface. Meaning, meaning ये है कि जैसे ये आपका ओरिजिनल स्लोप है, ठीक है, इसको थोड़ा सा यहाँ शिफ्ट कर लेते हैं। <clears throat> Let us suppose ये आपके पूरी स्ट्रक्चर है, यहाँ पे क्या अवेलेबल थी, वेजिटेशन अवेलेबल थी। एक हम टाइप ऑफ एग्रीकल्चर करते हैं जिसको हम बोलते हैं जूम कल्टीवेशन और जूमिंग कल्टीवेशन। तो जो जूम कल्टीवेशन है उसके केस में क्या होता है, हम एक स्पेसिफिक पैच को क्लियर करते हैं फॉर द एग्रीकल्चर। अब जैसे ही आपने पैच को क्लियर किया, क्या हटा दिया आपने, जो वेजिटेशन था वो रिमूव हो गया। अब जैसे ही वेजिटेशन रिमूव होता है, इसके साथ जूमिंग कल्टीवेशन के साथ साथ एक और हम फार्मिंग करते हैं, उसको बोलते हैं स्टेप फार्मिंग। तो स्टेप फार्मिंग में क्या होता है, जो एंटायर स्लोप है उसको कन्वर्ट करते हैं step one, step two, step three, यानी जैसे स्टेयर केस होती है उसी तरीके की फार्मिंग होती है। अब इस पूरे प्रोसेस में हमने क्या किया, इससे लोड यानी जो वेट है उसको रिमूव करना स्टार्ट किया है। उसके बाद जब भी कोई शेकिंग होती है, ठीक है, because of the shaking landslide आना स्टार्ट होते हैं। और ये शेकिंग आपकी किसकी वजह से आ सकती है, it can be because of the power, power horns, इसकी वजह से भी शेकिंग डेवलप हो सकती है। Clear. Next is excessive natural seepage. Natural seepage का मतलब ये आपका माउंटेन है, ठीक है, माउंटेन में लेट अस सपोज कंसिस्टेंटली क्या आती है, मिस्ट आ रही है, ठीक है, कंसिस्टेंटली क्या आती है, मिस्ट। मिस्ट बेसिकली कुछ नहीं होती है, ये एक एयर मास होता है जिसके पास मॉइस्चर काफी ज्यादा होता है, ठीक है। अगर हम इसको कंपेयर करते हैं फॉग से, फॉग के पास मॉइस्चर कम है और मिस्ट के पास ज़्यादा है। सो प्रिसाइजली क्या होगा, यहाँ पे वाटर और ज़्यादा डीप में पेनिट्रेट करना स्टार्ट करेगा, यानी सीप डाउन होगा। अब सवाल आता है कि वाटर पेनिट्रेट क्यों करेगा, बिकॉज यहाँ पे क्या अवेलेबल है, क्रैक है। अब आपके दिमाग में आ सकता है सर ये क्रैक कहाँ से आए। जब भी आप किसी भी इंफ्रास्ट्रक्चर को देखते हो, लेट अस सपोज मेरे पास एक छोटा सा एग्जांपल है, उसको ध्यान से देखना। <clears throat> आप नेक्स्ट टाइम कभी भी किसी माउंटेनियस एरिया में जाते हो ना, आपको कुछ इस तरीके की स्ट्रक्चर देखने को मिलती है कि ये जो एंटायर पाथ है वो क्या है, रोड नेटवर्क है, ठीक है। यानी यहाँ से जाने के लिए क्या डेवलप किया गया है, आपका एंटायर पाथ डेवलप किया है जिसको हम बोलते हैं रोड नेटवर्क। अब इस रोड को बनाने के लिए किस चीज़ का यूज़ किया होगा, या तो बुलडोजर या फिर हैवी मशीनरी। समटाइम क्या यूज़ होता है, डायनामाइट यूज़ होता है। सो डायनामाइट की वजह से क्या होता है, इंटीरियर पार्ट में क्रैक्स डेवलप हो जाते हैं। क्या डेवलप हो गए यहाँ पे, क्रैक्स। और इन्हीं क्रैक के अंदर क्या चीज़ एंटर होने वाले, इन्हीं क्रैक के अंदर एंटर होगा वाटर, ठीक है। और ये जो वाटर की एंट्री है ये नेचुरली है, ठीक है। अब धीरे धीरे क्या होगा, वाटर और अंदर और अंदर पेनिट्रेट करेगा और कौन सी एक्टिविटी स्टार्ट हो गई, केमिकल रिएक्शन, जो कि एंटायर रॉक को और वीक बनाती जाएगी।
नेक्स्ट कौन सा वर्ड रह गया है? एक्सेसिव सीपेज हो गया। Heavy downward of water from lake reservoir leading to slow outflow of water, इसको भी समझ लेते हैं। देखो ये क्या है आपका mountainous part. Sometime what happens, mountain के यहाँ पे ना कोई एक स्पेसिफिक डिप्रेशन क्रिएट हो जाता है। अब ऊपर से लेट सपोज क्या आ रही है, रिवर आ रही है। रिवर को तो जाना था हाई स्पीड से, लेकिन इस लेक की वजह से पहले ये जो पूरी लेक है फिल होगी। ठीक है, मैं एक बार डिफरेंट कलर लेता हूँ। ये पूरी लेक क्या होगी, फिल होगी, और उसके बाद वाटर कहाँ जाएगा, फॉरवर्ड मूव करेगा। अब जितनी देर तक वाटर यहाँ पे स्टेगनेंट रहेगा, इट मीन्स उतना ज़्यादा वाटर कहाँ होगा, जो माउंटेनियस स्लोप है उसकी जो टॉप लेयर सॉइल है उसके अंदर सीप डाउन होगी, और जिसकी वजह से ये जो एंटायर स्लोप है हाईली वल्नरेबल हो जाता है किसके लिए, डाउनवर्ड मूवमेंट को शो करने के लिए। It can be in the form of landslide और mudflow. Next is indiscriminated removal of natural vegetation, यानी कि लिमिट से ज़्यादा पेड़ काट दिए हमने, इस लाइन का मतलब यही है। ओके नेक्स्ट, अच्छा कई बच्चों को लग रहा है कि इतनी फास्ट, ये भाई ज़रूरी है क्योंकि फास्ट नहीं करूँगा तो चैप्टर कंप्लीट नहीं होगा। अच्छा एक क्वेश्चन आया था, हीव बेसिकली क्या होता है। अच्छा आपने मोस्ट ऑफ टाइम देखा होगा कि जैसे गर्मियों के टाइम में ये क्या है आपके एंटायर रोड है और उसके अंदर क्रैक्स डेवलप होना स्टार्ट हो जाते हैं। ठीक है, क्या होना स्टार्ट हो जाता है, क्रैक। प्रिसाइजली वैसी ही चीज़ें डेवलप होती है, लेकिन ये चीज़ें कब डेवलप होती है, जब फ्रॉस्ट लाइक कंडीशन होती है। इट मीन्स ये जो आपकी एंटायर लैंड है इसको अंदर से प्रेशर आना स्टार्ट होता है, means because of the internal pressure क्या डेवलप होना स्टार्ट होते हैं यहाँ पे, क्रैक्स डेवलप होना स्टार्ट होते हैं, और इसी को हम क्या बोलते हैं, हीव। क्लियर, फ्लो स्लाइड वगैरह ये सारी हम देख चुके हैं। ठीक है, let's move to the next topic. So next topic is landslide. Let me see कितनी बड़ी वीडियो हो गई है, थर्टी सिक्स मिनट की। uh, चलो कितना पॉइंट, कितने पॉइंट रह गए लैंडस्लाइड, हाँ एक वीडियो और पूरी लग जाएगी। तो एक बार कवर रिकॉल कर लेते हैं क्या क्या हमने पढ़ लिया है। एक मिनट, मैं सोच रहा हूँ लैंडस्लाइड आज कवर करवा देता हूँ। ठीक है, तो इससे क्या है कि एक कंटिन्यूएशन रहेगी। ठीक है, ये सारी चीज़ें चलो इतनी ही बहुत है। तो आज के लेक्चर में हमने क्या देखा है, सबसे पहले हमने देखा है, यहाँ से स्टार्ट किया था हमने, करेक्ट। हमने सबसे पहले significance of weathering, special effect of weathering ये हमने देख लिया। फिर उसके बाद हमने मास मूवमेंट को काफ़ी डिटेल में चेक पढ़ा है, जिसके अंदर हमने soil creeps and soil creep, mud flow और लैंडस्लाइड ये हमने कंप्लीट कर लिया। नेक्स्ट आता है आपका लैंडस्लाइड। देखो लैंडस्लाइड हम ऑलरेडी देख चुके हैं, लेकिन इसके अंदर कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं वो हमारे लिए थोड़े से इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। सबसे पहला आता है स्लम्पिंग। देखो स्लम्पिंग का मतलब क्या होता है, प्रिसाइजली दो तरीके से लैंडस्लाइड हो सकती है। ठीक है, एक तो ये पार्ट है, अगर डायरेक्टली जो पार्टिकल नीचे मूव कर रहे हैं, ठीक है, उसको हम बोलते हैं डेब्री।
डेब्री स्लाइड, ठीक है। डेब्री स्लाइड का मतलब है इसमें बैकवर्ड रोटेशन नहीं हो रही है। देखते हैं बैकवर्ड रोटेशन क्या होता है स्लम्पिंग को समझने से पहले। सो, अब ये क्या है, डायरेक्टली कहाँ आ रहा है, डाउनवर्ड नीचे आ रहा है। लेकिन होता क्या है कई टाइम पे, समटाइम व्हाट हैपन्स कि जो ये आपकी माउंटेनियस स्ट्रक्चर है, इस पे से जो मूवमेंट है सॉइल पार्टिकल की वो ऐसी स्ट्रेट ना होके एक कर्व डेवलप करती है, ठीक है। क्या होता है यहाँ पे, एक कर्व डेवलप होता है और इस प्रोसेस में कुछ जो पार्टिकल जिनकी स्पीड हाई होती है वो कैसे मूव करते हैं, फॉरवर्ड, और बाकी कैसा मूव करना स्टार्ट करते हैं, बैकवर्ड, ठीक है। इस तरीके से प्रोसेस आती है। एंड अल्टीमेटली जब यहाँ पे पूरा लैंडस्लाइड का फिनोमिना खत्म होता है तो आपको किस तरीके की स्ट्रक्चर देखने को मिलती है, एक माउंड लाइक स्ट्रक्चर देखने को मिलती है। और इस प्रोसेस में क्या होता है, मल्टीपल लेयर एक साथ चलती है, लेयर वन, लेयर टू, लेयर थ्री। एक बार मैं इसको दोबारा से ड्रॉ करके दिखाता हूँ, इजीली समझ में आ जाएगा आपको। देखो ये है आपका माउंटेनियस स्ट्रक्चर, ठीक है। और इस माउंटेनियस स्ट्रक्चर पे एक बार मैं कलर चेंज करता हूँ, ब्लैक ज़्यादा सही रहेगा। इसमें अर्लियर क्या था, ये एक सिंगल पीस था, इसके अंदर ये है आपकी फर्स्ट लेयर, ठीक है, और ये है सेकंड लेयर, डन, एंड ये है आपकी थर्ड लेयर जो कि कहाँ मूव कर रही है, डाउनवर्ड मूव कर रही है, ठीक है। कैसे मूव कर रही है, डाउनवर्ड मूव करती जा रही है। एंड एक चीज देख रहे हो, यहाँ पे जो मूवमेंट है ये इसकी तरह स्ट्रेट नहीं है, ये कैसे शो कर रही है, यहाँ से एक कर्व लाइक स्ट्रक्चर शो हो रही है, ठीक है। और ये जो कर्व लाइक स्ट्रक्चर है इसकी वजह से क्या होगा, जो पार्टिकल जिनकी स्पीड ज्यादा है वो फॉरवर्ड मूव करेंगे और जिनकी स्पीड कम है वो धीरे धीरे कहाँ मूव करना स्टार्ट करेंगे, एक बैकवर्ड मूवमेंट शो करते हैं, ठीक है। जैसा हमने किसमें देखा था कि लेट अस सपोज ये आपका वाटरफॉल है, पानी नीचे आया, एक तो ये कहाँ मूव करेगा फॉरवर्ड, और दूसरी मूवमेंट कहाँ स्टार्ट करता है ये बैकवर्ड, जिसकी वजह से यहाँ पे आपको केव लाइक स्ट्रक्चर देखने को मिलती है, ठीक है। तो इस तरीके की स्ट्रक्चर जिससे जो सॉइल पार्टिकल है forward plus backward move show करते हैं उसको हम बोलते हैं स्लम्प, ठीक है। और एंटायर कॉन्सेप्ट हो गया आपका स्लम्पिंग। क्लियर। ये मोस्टली आपको कहाँ देखने को मिलता है, ये मोस्टली आपको देखने को मिलेगा जो, अ, हिली एरियाज है उसके अंदर। Is it clear? Correct. So debris slide हम देख चुके हैं। नेक्स्ट आता है आपका डेब्री फॉल। हाँ, डेब्री फॉल यहाँ पे आता है। एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट। नेक्स्ट है debris fall. So debris slide और डेब्री फॉल में क्या फर्क है, इसके अंदर बैकवर्ड रोटेशन नहीं होती है, उसको हम क्या बोलते हैं, डेब्री स्लाइड। डेब्री फॉल का मतलब है ये फ्रीली फॉल मूव करता है। फ्रीली फॉल मतलब लेट अस सपोज, <laughs> ऐसा तो नहीं होता कोई माउंटेन, ठीक है, लेट अस सपोज ये आपका माउंटेन है, ये माउंटेन अगर क्या करे इस तरीके से स्लाइड करके आए तो ये हो गया आपका डेब्री स्लाइड। अगर ये एक टप्पा यहाँ खाए और इसके बाद सीधा कहाँ आ गया, ग्राउंड पे, इसको हम क्या बोलते हैं, डेब्री फॉल। एक तो ये स्टीप स्लोप पे हो सकता है, दूसरा इस तरीके का कोई माउंटेनियस स्ट्रक्चर है, ठीक है, यहाँ से कोई भी पार्टिकल वेदर्ड होता है और डायरेक्टली कहाँ पे आ गया, डाउनवर्ड, इसको हम क्या बोलते हैं, डेब्री फॉल। उसके बाद आता है rock slide. Same rock slide क्या होती है, इस तरीके से स्लाइड करते हुए नीचे आएगी, ठीक है, स्लाइडिंग और इंडिविजुअल रॉक और मास बेडिंग, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वर्ड आ जाता है आपका सॉलिफिकेशन, ठीक है। देखो इसका एक, एक ये क्या आ गया भाई, custom A four sheet not required, एक मिनट एक मिनट, इसको हम एक बार डिलीट कर देते हैं। देखो सॉलिफिकेशन फ्लक्चुएशन का मतलब क्या होता है, जब लैंड किसके तरह बिहेव करना स्टार्ट कर दे, वाटर के अकॉर्डिंग, ठीक है, सेम उसी को बोलते हैं सॉलिफिकेशन। कहने का मतलब ये है, कहने का मतलब ये है कि जो आपका ये जो लैंड मास है जरूरत से ज्यादा मूवमेंट शो करना स्टार्ट कर देता है, ठीक है, उसको बोलते हैं हम सॉलिफिकेशन, ठीक है। जैसा हमने क्या देखा था कि जो वाटर है कैसा, मींस वाटर फर्स्ट यानी कि जो टॉप लेयर है प्लस में जो रॉक है उसके बीच में लुब्रिकेटिंग एजेंट के तौर पे वर्क करता है, और जिसकी वजह से जो आपकी एंटायर लैंड है वो क्या शो करती है, मोशन शो करती है, ठीक है। यानी कि इसके अंदर कौन मेजरली एक्ट कर रहा है, वो है वाटर, ठीक है। <clears throat> ओके, सो 42 मिनट्स की वीडियो हो चुकी है। क्या एक और छोटा सा कॉन्सेप्ट कर ले हम? नहीं, इतना ही बहुत है, क्योंकि देखो अब 42 मिनट कंप्लीट आपने वीडियो देखी है, इट्स मोर देन इनफ। इसको आप पढ़ें, रिवाइज करें, ठीक है। ये जो टॉपिक्स है ना, इनमें लगता है टाइम। मुझे लगा कि ये आपकी विद इन टू <laughs> वीडियोस के अंदर कंप्लीट हो जाएगी, लेकिन हाँ, अगर टू वीडियोस के अकॉर्डिंग मैं कंप्लीट करता है, इस पूरे चैनल पे इस वीडियो को बना के डालने का कोई लॉजिक बनता नहीं था, ठीक है। सो पढ़ते रहिए। इनकेस अगर कोई भी वर्ड आपको लगता है कि आप नहीं यहाँ पे एक्सप्लेन हुआ है, सो वो मैंने यहाँ पे कवर कर दिया है, ठीक है। और हाँ, एक चीज़ मैं ट्राई करूँगा कि जो कमेंट्स होते हैं ना, जो भी आप नीचे क्वेश्चन पूछते हो कि सर कितने पार्ट्स और बनेंगे, मैं ट्राई करूँगा कि उसको मैं लेक्चर के अंदर कंक्लूड कर लूँ, ठीक है। रेस्ट ऑफ अगर कमेंट्स लगता है कि जेन्युइन है, उसके मैं छोटी-छोटी वीडियोस बना के आपके जो कमेंट है उसके अंदर मैं टैग कर दूँगा, ताकि आपको आंसर मिल जाए कि कितने पार्ट्स आएँगे। और जो अभी क्वेश्चन पूछा था कि हमने अर्थक्वेक को डायमॉर्फिज्म में क्यों रखा है जबकि वो पार्ट तो कैटास्ट्रोफिज्म का है, तो यहाँ अपने जो अर्थक्वेक है, हम जब भी डिस्कस करते हैं अर्थक्वेक आता है हमारे बिल्कुल हायर स्केल का, ठीक है। जब भी हायर स्केल का अर्थक्वेक आ रहा है, इट मीन्स हम बात कर रहे हैं एट नाइन इस रिएक्टर स्केल की, लेकिन हर बार उस स्केल का नहीं आता है, ठीक है। So that's all for today's lecture. Keep learning. If there is any doubt you can ask in comments, uh, comment section and I will try to uh, tackle in upcoming lectures. और उसके लिए अगर कोई अलग से वीडियो की रिक्वायरमेंट होगी तो हम उसको भी कवर कर लेंगे। So keep learning, keep growing.